Good morning everyone, 5th class. Today is thirtieth of October और डे है फ्राइडे। तो आज हम डिस्कस करेंगे Magic square के बारे में, ठीक है। इसमें से ऐसा समझ लो कि पेपर में क्वेश्चन बनने के सेवेंटी या एटी परसेंट चांसेस ज़रूर है, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। आपकी 5th class की NCERT बुक की इसमें से, इसमें जो है वो दो ही क्वेश्चन Magic square वाले हैं। ये जो आपको बॉक्सेस दिख रहे हैं, ठीक है, जो स्क्वायर दिख रहे हैं, बस ये दो ही क्वेश्चन है। हो सकता है कि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे कि मान लो 25 की जगह, जैसे मान लो इसमें बोला गया है कि, आ, इसमें जो वो forty six to fifty four जो वो आपने आ, लिखने हैं, फोर्टी फोर, फोर्टी सिक्स से फिफ्टी फोर तक इसमें जो वो होने चाहिए, ठीक है। और इक्वल होना चाहिए हर एक रो और कॉलम का वन फिफ्टी, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आपको जो वो चेंज करके क्वेश्चन दिया जाए, वन फिफ्टी ना हो, टू हंड्रेड दे दिया जाए, ठीक है, सेवेंटी फाइव दे दिया जाए, जैसे कि नीचे वाले क्वेश्चन में है सेवेंटी फाइव, ठीक है। हो सकता है चेंज हो थोड़ा सा क्वेश्चन। तो चलिए इसको समझते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। Magic square को कैसे सॉल्व करते हैं, ये हमारा सेवन्थ चैप्टर में है, तो आज आप इसका revision करेंगे, ठीक है। अच्छे से इसको देखेंगे कि कैसे इसको फिल किया जाता है, ठीक है, स्क्वायर को कैसे फिल किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले इसने जो वो बोला क्या है, इसने बोला है कि आप क्या करिए, fill this square using all the number forty six to fifty four. इसने बोला 46 से 54 तक जितने भी आपको नंबर, जितने भी नंबर हैं उनको आप इसमें फिल कर सकते हो, ठीक है। Rule, the total of each line is 150। इसने बोला रूल ए है कि टोटल बने 150। जैसे कि मान लो यहाँ पे दो नंबर दे रखे हैं और अगर मैं यहाँ पे कोई नंबर फिल करूँ तो इन तीनों का जो जोड़ है, इन तीनों का जो टोटल है, इन तीनों का सम करके प्लस करके जो है वो 150 आना चाहिए, ठीक है, 150 आना चाहिए। तो ऐसे आपने इसको चेक करना है, ठीक है। तो 150 आने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आप इसको ध्यान से देखिए, इसको आपने ध्यान से देखिए कि इसमें जब वो दिया क्या है। इसमें सबसे पहले तो बात करते हैं कि कौन सा नंबर हम सबसे पहले फिल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक नंबर दिया है और इसको और इसको नहीं भर सकते हम लोग। यहाँ पे एक नंबर है और यहाँ पे एक नंबर है, तो मैं इस बीच वाले को फिल कर सकता हूँ, ठीक है। एक हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन ये है, ठीक है। इसको मैं बड़ी आसानी से फिल कर सकता हूँ। क्या करूँगा, इन दोनों को प्लस करूँगा और 150 से माइनस करूँगा। जो 150 से माइनस करने पर आएगा वही नंबर तो यहाँ पर होगा, ठीक है। और मेरे पास ऑप्शन है कि इस नंबर को मैं फिल कर लूँ, क्यों? क्योंकि मेरे पास जो वो ये दो नंबर दे रखे हैं और तीसरा मेरे पास मिल जाएगा, ठीक है। किसी भी रो, रो होती है, ये जो आगे वाले, ये जो थ्री रो है, मतलब ए वाली, ए वाली, ये जो इसमें थ्री रो है, इनको बोलते हैं रो, ठीक है। और कॉलम कौन से होते हैं, कॉलम होते हैं नीचे को, वन टू थ्री कॉलम है, थ्री रो है, थ्री थ्री जा कितना होता है नाइन, तो टोटल जो वो नाइन बॉक्सेज यहाँ पे है, one two three four five six seven eight nine, ठीक है।
तो मैंने बोला कि आपके पास दो ऑप्शन है, या तो इसको फिल करिए या तो इसको फिल कर लीजिए। सबसे पहले करना कैसे है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसको फिल करने के लिए आपको पता है कि ये जो वो एक कॉलम है, सॉरी कॉलम नहीं रो है, ए है कॉलम, तो रो और कॉलम, ठीक, किसी को भी आप पहले ले सकते हैं कि किसी को, ठीक है। चलिए मैं लेता हूँ पहले इस वाले रो को लेता हूँ, ठीक है। इस रो को मैं पहले यहाँ पे जो भी नंबर आएगा इसको मैं फिल करने वाला हूँ। तो कैसे करना है, मैंने बोला कि इन दोनों को प्लस करना है और 150 से माइनस करना है, बस यही आपका रूल चलेगा सभी बॉक्सेस को फिल करने में। मैंने बोला जो भी दो नंबर दिए हैं, मतलब कि एक रो में जो भी दो नंबर गिवन है उन नंबर को प्लस कीजिए, 150 से उनको माइनस कीजिए, जो भी नंबर आएगा वो हमारा बनेगा, इन तीनों का जो सम बनेगा उन तीनों को प्लस करके जो वो 150 आ जाएगा। चलिए 52 और 47 को प्लस करते हैं। 52 और 47 को मुझे बताइए प्लस करके आ, कितना आता है, 52 और 47। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ 50, 47 और 52, इन दोनों को मैं अगर प्लस करूँगा तो कितना आ जाएगा, शायद आ जाएगा 99, 99। तो मैंने बोला क्या करना है, फिर 150 से माइनस करिए, 150 से फिर माइनस कीजिए, तो 150 माइनस 99, तो 150 में से 99 माइनस किया तो कितना आ जाएगा, 51 आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आएगा मेरे पास, 51 आएगा, ठीक है। तो मैं एक ही क्वेश्चन यहाँ पे समझा रहा हूँ, बाकी आपने इसको खुद ही करना है, ठीक है। प्रैक्टिस, क्योंकि आपका revision चला है तो ऐसा नहीं है कि मैं बार बार इसको बताता रहूँ कि ये पूरा बताऊँ कि कैसे करना है, ठीक है। तो इतना आपको पता होना चाहिए कि क्या किया मैंने यहाँ पे। दो नंबर दिए थे, एक रो मैंने लिया जिसमें कि दो नंबर दिए थे, तीसरा नंबर मैंने निकाला। कैसे निकाला, जो भी दिए थे उन दोनों को प्लस किया, पहले दोनों को प्लस कर लिया, फिर 150 में से माइनस कर लिया, जो भी नंबर आया वो आया 51, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे आ चुका है 51, मेरे पास यहाँ पे आ गया 51। अब आपके पास ऑप्शन बहुत सारे आ जाते हैं, अब आपके पास ऑप्शन बहुत सारे आ जाते हैं कि क्या कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब आपके पास एक ही ऑप्शन है कि इसको भर लो, 52 यहाँ पे आ चुका है, इसको फिल कर लो बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। 49 और 47 को प्लस करना है, ठीक है, दोनों को प्लस करके 150 से माइनस करेंगे तो वो नंबर यहाँ पे आ जाएगा। जैसे ये नंबर यहाँ पे आ जाएगा, एक ऑप्शन यहाँ पे भी आ जाता है आपके पास, ठीक है। ये दो नंबर यहाँ पे इस फर्स्ट कॉलम में गिवन है तो ये नंबर आप आसानी से भर सकते हैं। जैसे ये मिल जाएगा तो ये ऑप्शन आपके पास खुल जाता है कि इसको भर लो, ठीक है। जैसे ही सारे फिल हो जाते हैं तो आपका, हाँ ध्यान रहे, ये जो डायगोनल है, जैसे कि डायगोनल, डायगोनल होते हैं जैसे ए वाले, इन तीनों को प्लस करके भी 150 ही आएगा, याद रखना, ठीक है। और इसको और इसको और इसको प्लस करके भी 150 आएगा, मतलब कि डायगोनली हम लोग देखेंगे तो भी 150 ही आएगा, तो इसको भी आप लोग चेक कर लें, ठीक है। तो ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। इसको देखते हैं, इसमें थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम होती होगी क्योंकि इसमें जो वो 25 ही दिया है, ठीक है। तो मैंने इसका भी एक लॉजिक बताया है कि कैसे इसको जो वो आपने सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है, इसमें रूल इसने बोला है कि सबका जो है वो प्लस करके जो है वो कितना आना चाहिए, सेवेंटी फाइव आना चाहिए। मतलब कि इस साइड भी सेवेंटी फाइव आए, इस साइड भी सेवेंटी फाइव, सभी साइड जो है वो सेवेंटी फाइव आना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि कोई एक नंबर आपको चूज़ करना पड़ेगा, कोई एक नंबर चूज़ करना पड़ेगा। तो इसमें जो वो फिक्स क्या करना है इसको आप ले ध्यान से सुनिए। या तो आपने जो वो यहाँ पे एक नंबर फिक्स करना है या तो यहाँ पे एक नंबर फिक्स करना है। तो ये आपके आप पर डिपेंड करता है आपने जो वो इसको कैसे सॉल्व किया, ठीक है। अगर आपको पता नहीं चलता है कि कैसे क्या करना है तो आप लोग इसको याद रख लीजिए कि हमने जो, क्योंकि एक ही क्वेश्चन है ऐसा, इसमें जो आप याद रखिए कि जैसे नीचे फिफ्टी फाइव, नीचे ट्वेंटी फाइव दिया है तो हमारे पास दिया है twenty one to twenty nine, twenty one से लेकर ट्वेंटी नाइन तक हम कोई भी नंबर यहाँ पे फिल कर सकते हो। ध्यान रहे कि कोई भी नंबर दो बार ना आए, ठीक है, एक बार एक नंबर ही चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसने बोला कि एक नंबर चलो फिक्स करते हैं। तो यहाँ पे बोला सबसे पहले आप लोग राइट हैंड साइड में इस बॉक्स में फिक्स कर लीजिए, ठीक है। तो इस बॉक्स में आप लोग कोई भी नंबर एक फिक्स कर लीजिए। इसने बोला है ट्वेंटी वन से ट्वेंटी नाइन, तो मैं ट्वेंटी वन नहीं ले रहा हूँ, ट्वेंटी टू ले रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे ट्वेंटी टू लिया, तो आप भी याद रखिए कि सबसे पहले हमने क्या लिया था, ट्वेंटी टू लिया था। अब देखिए मैंने बोला कि डायगोनल आपके जो है वो सेम होने चाहिए। सबसे पहले डायगोनल को बनाइए। जैसे आप डायगोनल को बनाएंगे, देखिए डायगोनल को इसलिए बना रहे हैं क्योंकि डायगोनल जो बिल्कुल बीचों बीच है। जैसे हम बीच वाला जो है वो पूरा पैटर्न, पूरा ये लाइन जो है वो कंप्लीट कर लेंगे, फिर जो है वो हमारे पास एक ऐसा मतलब एक फिगर जो है वो इस टाइप की बन जाएगी कि ट्वेंटी नाइन के बीच में ही जो वैल्यू आएगी, ठीक है। देख लेना, चाहे ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फाइव दो नंबर हमारे पास आ गए हैं, तीसरा नंबर आ जाएगा। सेवेंटी फाइव प्लस करना है, सेवेंटी फाइव में से दोनों माइनस करना है, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में देखा, इसमें सेवेंटी फाइव में से माइनस करना है। तो इन दोनों को प्लस करके कितना आ जाता आ जाता है, प्लस करिए जल्दी से, इसका आ जाता है शायद फोर्टी सेवन प्लस करके आ गया इन दोनों को, और सेवेंटी फाइव में से माइनस करना है, सेवेंटी फाइव में से माइनस इसको किया तो आ जाएगा शायद ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे कितना आ गया मेरे पास ट्वेंटी एट आ गया, और यहाँ पे मैंने फिल किया था ट्वेंटी टू। देखिए अब जो अब अब क्या करना है, इंपॉर्टेंट ए है, एक तो हमने फिक्स कर लिया ट्वेंटी टू, ठीक है, राइट हैंड साइड। अब जो वो आपने left hand side, left hand side कौन सी हुई, ए वाली, यहाँ पे एक नंबर फिक्स करना है, कोई ऐसा नंबर, ध्यान सुनिए क्या बोल रहा हूँ मैं, कोई ऐसा नंबर जैसे कि बीच में ट्वेंटी फाइव था, हमने जो वो ट्वेंटी टू लिया, इससे कम नंबर लिया। अब जो वो ट्वेंटी फाइव से एक बड़ा नंबर लीजिए, तो ट्वेंटी फाइव से बड़ा नंबर कौन सा हो जाता है, एक साइड बड़ा लीजिए, एक साइड छो, छोटा लीजिए। अब ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पे मैं ट्वेंटी टू ही ले लूँ, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे कोई एक ऐसा नंबर लीजिए, तो मैं ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे फिक्स कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने बोला कि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, मैं मैं यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ले रहा हूँ।
ठीक है, आप ऐसे भी इसको याद रख सकते हैं, जैसे मान लो ये जो है वो इवन नंबर है, ट्वेंटी टू इवन नंबर है, ट्वेंटी सिक्स इवन नंबर है, ट्वेंटी एट इवन नंबर है, तो यहाँ पर भी एक इवन नंबर ही होगा। ठीक है, ऐसे भी आप याद रख सकते हैं इसको, इवन नंबर होंगे सभी, जैसे यहाँ पे साइड साइड में सारे इवन नंबर होंगे, तो इवन नंबर आपको पता है। तो हमने जैसे ट्वेंटी वन नहीं लिया तो ट्वेंटी टू ले लिया, हमने यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स सेवन नहीं लिया ट्वेंटी सिक्स ले लिया। ठीक है, ऐसे भी आप लोग देख सकते हैं कि इवन नंबर ही होने चाहिए हमारे पास। ठीक, कोने में इवन नंबर ही होने चाहिए। तो ट्वेंटी सिक्स जैसे लिया, अब आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं कि किसको फिल करें पहले। आप इसको फिल कर सकते हैं, ए जो कैसे फिल करेंगे आप, इसमें कॉलम वाइज देखिए, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट गिवन है तो बीच वाला आ जाएगा, इन दोनों को प्लस किया जाएगा, सेवेंटी फाइव में से माइनस जिस इनको करेंगे तो हमारे पास आंसर निकल जाएगा। इस नंबर को आप फिल कर सकते हैं, ट्वेंटी ये रो वाइज देखना है आगे को, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी टू को प्लस करिए, सेवेंटी फाइव में से फिर माइनस कीजिए, बीच वाला नंबर आ जाएगा। ठीक है, जैसे ये नंबर आ गया, ए ऑप्शन आपके पास ओपन हो जाता है, जैसे ये आ जाएगा ए ओपन हो जाएगा, जैसे ये आ जाएगा ए ओपन हो जाएगा। ऐसे ही आप सब इन नंबर्स को फिल कर सकते हैं। ध्यान रखें left hand side right hand side choose करना पड़ेगा आपको कोई एक नंबर। ठीक है, कोई और नंबर भी हो सकता है, कोई और नंबर जैसे ट्वेंटी टू ना लेकर के ट्वेंटी फोर लिया आपने, हो सकता है। ठीक है, ट्वेंटी एट ले लिया, हो सकता है ट्वेंटी एट ले लो, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ट्वेंटी एट लेंगे। ठीक है, तो आपने ऐसे ही इसको फिल करना है। ओके, तो इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है आज, कल के लिए भी आपका यही होमवर्क है, सेवन्थ चैप्टर को, और सेवन्थ चैप्टर को आप अच्छे से revision करें इसको। Okay, thank you.